वीवर्स अब इंसान इतने एडवांस हो गए थे ना कि उन्होंने अर्थ पे ग्लोबल वार्मिंग का रेट काफी बढ़ा दिया था। इंसानों की सभी जनरेशंस डेंजरस गैसेस की वजह से मारी जा रही थी, इसीलिए उन्होंने अपनी सिटी के चारों ओर एक सील्ड बना ली थी जिससे वो जहरीले गैसेस से बच सके। लेकिन एक दिन स्पेस में से मीटियोराइट आकर अर्थ पर गिर जाता है, जिसमें बहुत ही अजीब टाइप के एलियंस थे और वो तो अर्थ को धीरे धीरे डिस्ट्रॉय भी करना स्टार्ट कर देते हैं। पर ताज्जुब की बात ये थी कि वो एलियंस बारिश होने पर और भी ज्यादा बड़े हो जा रहे थे। तो अब देखना है कि मिलिट्री का एक ग्रुप उस बड़े से एलियन को खत्म करने का तरीका ढूंढ भी पाता है, जो लगातार अपने बॉडी के अंदर से और भी एलियंस पैदा करते जा रहा था। सच में इंसानों की प्रजाति न खत्म होने के कगार पर आ गई थी। कहानी की शुरुआत होती है 2050 से, जहां अर्थ के लोगों ने काफी तरक्की कर ली थी। उन्होंने तो अपने सभी कामों के लिए एडवांस रोबोट्स बना लिए थे, लेकिन अर्थ के नेचर का बिल्कुल ख्याल ही नहीं रखा। और फिर होना क्या था, अर्थ का एनवायरनमेंट पूरी तरीके से बिगड़ गया और ग्लोबल वार्मिंग की प्रॉब्लम बढ़ने लगी। अब तो अर्थ पे ऑक्सीजन से ज्यादा जहरीली गैसेस थी, जिसकी वजह से बहुत से मासूम लोग मारे जा रहे थे। और अब वैज्ञानिकों के पास सबसे बड़ा चैलेंज था कि वो कैसे भी करके इंसानों को मरने से बचा लें। इसीलिए अर्थ के सारे गवर्नमेंट ने स्काईनेट नाम की एक कंपनी बनाई थी, जिसमें उन लोगों ने सभी सिटी के चारों ओर बहुत ही बड़े बड़े कवच बना दिए थे। और अब सभी इंसान उन्हीं पावरफुल कवच के अंदर रहा करते थे, क्योंकि उन्हें वहाँ पर अब कोई भी जहरीली गैसेस से खतरा नहीं था। सब कुछ प्लान के मुताबिक चल रहा था। पर तभी एक दिन स्पेस में से एक बहुत ही बड़ा एस्टेरॉइड आकर जमीन पर गिर जाता है, जिससे कि स्काईनेट कंपनी का वो कवच एकदम से डिस्ट्रॉय हो गया था। पर वो एस्टेरॉइड अपने साथ एक बहुत ही खतरनाक एलियन पौधा लेकर आया था, जिसने देखते ही देखते अर्थ की सारी बिल्डिंग्स को तबाह करना स्टार्ट कर दिया था। चारों तरफ तबाही का ये माहौल था। पर वैज्ञानिकों को उस एलियन पौधे के बारे में एक बात पता चली थी कि वो एलियन तो अर्थ के जहरीले गैसेस को एब्जॉर्ब कर रहा था, जिससे कि अर्थ के एनवायरनमेंट में ऑक्सीजन लेवल एकदम नॉर्मल हो गई थी। लेकिन एक बात उस एलियन के बारे में और भी डरावनी थी कि जब भी बारिश होती थी तो उस एलियन पौधे का साइज काफी बढ़ जाता था और अब उसने अपने सामने आने वाली सभी चीजों को डिस्ट्रॉय भी करना स्टार्ट कर दिया था। तो अब अपने अर्थ को बचाने के लिए सारी कंट्रीज के मिलिट्री इकट्ठा होती हैं और साथ मिलकर उस भयानक पौधे को रोकने का प्लान बनाते हैं। कई दिनों की मेहनत के बाद वैज्ञानिकों ने एक ऐसा सीरम बना लिया था ना, जिससे कि उस एलियन पौधे को खत्म किया जा सकता था। उन वैज्ञानिकों ने मिलिट्री के कर्नल जिसका नाम मिया था, उन्हें वो सीरम दे दिया था और अब उनके पास दो प्लान्स थे। पहला तो वो उस सीरम का यूज करके उस एलियन पौधे को खत्म कर देंगे, नहीं तो मिलिट्री को मजबूरन न्यूक्लियर बॉम्ब का यूज करना पड़ेगा, जिसमें सिटी के लाखों से भी ज्यादा लोगों की जानें जा सकती थी। वहीं पर एक सोल्जर जिसका नाम टाइलर था, वो इस न्यूक्लियर बॉम्ब के प्लान के बारे में जरा भी सहमत नहीं था, क्योंकि उसकी वजह से कई मासूम लोगों की जानें जा सकती थी। लेकिन अफसोस टाइलर की बात कोई भी नहीं मानता। अब कर्नल मिया अपने सोल्जर्स की एक टीम इकट्ठा करने लगती है, जो सीरम को लेकर उस एलियन को मारने जाएंगे। उस मिशन में तो मिया टाइलर को भी शामिल कर लेती है और अब वो सब निकल पड़ते हैं उस एलियन पौधे को खत्म करने। उन सभी का पहला प्लान ये था कि वो उस एलियन पौधे के चारों ओर जहरीली गैसेस छोड़ेंगे और जब वो एलियन पौधा उन गैसेस को एब्जॉर्ब करने के लिए अपना मुंह खोलेगा, तब वो सोल्जर्स उस सीरम को एलियन पौधे के मुंह के अंदर मार देंगे, जिससे कि वो सड़कर मर जाएगा। लेकिन जब मिलिट्री वाले उस जगह पर पहुंचते हैं, तभी वहाँ तेजी से बारिश होना स्टार्ट हो गई थी और अब बारिश की वजह से उस एलियन पौधे का साइज काफी बढ़ता ही जा रहा था और अब तो वो पहले से दुगनी तबाही मचा रहा था। पर तभी भी उन सोल्जर्स ने एलियन पौधे से फाइट करना छोड़ा नहीं था। वो सोल्जर्स एलियन के बॉडी में सीरम डालने के लिए कुछ रोबोट्स को बिल्डिंग में भेजते हैं, पर वो रोबोट्स जैसे ही वो सीरम एलियन के बॉडी में इंजेक्ट करने जाते हैं, तभी एक रोबोट को किसी ने हैक कर लिया था और उस रोबोट ने तो वहां पर तबाही मचाना स्टार्ट कर दिया था। उसने तो मिलिट्री के सारे प्लेन्स ब्लास्ट कर दिए थे, जो नीचे गिरकर पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय होते जा रहे थे। अब तो वो एलियन पौधा भी बचे हुए मिलिट्री के प्लेन्स पर हमला करने लगा था और अब सिर्फ टाइलर का ही प्लेन लास्ट तक बचा था, पर उनके प्लेन का फ्यूल जल्दी से खत्म होने वाला था। तब वो कैसे भी करके जमीन पर क्रैश लैंड करते हैं और टाइलर अपने कुछ बचे हुए दोस्तों के साथ एक सेफ जगह पर चला जाता है। उसके एक दोस्त को काफी चोट भी लगी थी। अब यहाँ मिलिट्री बेस में कर्नल मिया को लग रहा था कि सारे सोल्जर्स मारे गए हैं, इसलिए अब वो अपना प्लान बी शुरू करना चाहती थी, जिसमें कि वो उस एलियन पौधे के ऊपर न्यूक्लियर बॉम्ब गिरा देगी। पर उस धमाके में तो कई लोगों की जानें भी जाने वाली थी। तभी टाइलर का ब्रदर इन लॉ, जिसका नाम जॉन था, वो मिया को बताता है कि उसे पूरा भरोसा है कि टाइलर जिंदा होगा। और अब जॉन उस जगह पर जाकर टाइलर और बाकी सभी को ढूंढना चाहता था, लेकिन अब मिया जॉन को सिर्फ तीन घंटे का टाइम देती है और अगर वो टाइलर को ढूंढकर वो सीरम एलियन के बॉडी में नहीं डाल पाया, तब मिलिट्री वालों को मजबूरन वो न्यूक्लियर बॉम्ब गिराना पड़ेगा। जॉन यहाँ अपने कुछ ऐसे साथियों को इकट्ठा करता है जो कि बहुत पहले आर्मी से रिटायर हो गए थे और वो निकल पड़ता है टाइलर को ढूंढने के लिए। यहाँ दूसरी तरफ टाइलर हमें अपने दोस्तों के साथ दिखाया जाता है जो कैसे भी बचकर एक सुनसान बिल्डिंग में आ गए थे, लेकिन टाइलर के एक फ्रेंड को काफी चोट लगी थी। जब टाइलर अपने फ्रेंड का इलाज करने के लिए कुछ ढूंढने जाता है, तभी उसके दोस्तों पर एक अजीब टाइप के एलियन क्रिएचर ने हमला कर दिया था और वो तो बहुत ही खूंखार लग रहा था। उस क्रिएचर ने तो टाइलर के उस घायल फ्रेंड को खत्म कर दिया था और अब वो एलियन क्रिएचर दूसरे सोल्जर के पीछे भागता रहता है। उस जगह पर तो एक बच्ची भी फंसी हुई होती है और अब वो खूंखार क्रिएचर तो उसे भी खाने के लिए आगे बढ़ रहा था। तभी सही टाइम पर उस जगह टाइलर आ जाता है और वो उस एलियन क्रिएचर पर लगातार फायरिंग करके उसे खत्म कर देता है। इसके बाद टाइलर अपने एक बचे हुए सोल्जर दोस्त के पास चले जाता है, क्योंकि उसके घायल दोस्त को क्रिएचर ने खत्म कर दिया था। और अब तो जॉन भी उसी बिल्डिंग में पहुंच गया था जहां पर टाइलर फंसा हुआ था। जॉन टाइलर के साथ मिलता है और उसे बिल्डिंग से सही सलामत बाहर लेके आ जाता है। लेकिन अब वो सब उस जगह की तरफ निकल पड़े थे जहां पर वो सीरम बिल्डिंग के अंदर दफन हुआ था, क्योंकि अब जॉन के पास काफी कम टाइम बचा था और अगर वो सीरम उस एलियन के बॉडी में इंजेक्ट नहीं कर पाए ना, तब कर्नल मिया पूरी सिटी के ऊपर न्यूक्लियर बॉम्ब गिरा देगी।
टाइलर जॉन के साथ उस जगह पर पहुंच जाता है। उनके साथ वो बच्चे भी थी जिसे कि टाइलर ने बचाया था। और अब कुछ सोल्जर्स उस बिल्डिंग के अंदर सीरम ढूंढने चले जाते हैं। वो सबसे पहले ड्रोन का यूज करके सीरम की लोकेशन का पता लगाते हैं और अब सीरम का लोकेशन पता चलने के बाद वो अपना रोबोटिक सूट पहनकर अंदर घुस गए थे। पर तभी टाइलर के एक फ्रेंड का सूट पूरी तरीके से खराब हो जाता है। टाइलर तो उसकी मदद करता है और वो तो सीरम को मिलकर ढूंढ भी लेते हैं, लेकिन अब टाइलर के दोस्त पर उन्हीं क्रिएचर्स ने वापस हमला कर दिया था जो कि क्वांटिटी में और भी ज्यादा हो गए थे। लेकिन तभी टाइलर वो सीरम ले लेता है और अपने दोस्त के साथ उन क्रिएचर्स को चकमा देकर वहां से निकल जाता है। टाइलर और उसके दोस्त को उस जगह पर वही रोबोट मिला था जिसने कि लास्ट टाइम सभी प्लेन्स को तबाह कर दिया था। पर जब वो उस रोबोट के प्रोग्राम को चेक करते हैं तब उन्हें पता चलता है कि इसके साथ कुछ छिड़कानी की गई है। और अब टाइलर और उसके दोस्तों का पूरा शक जनरल के ऊपर जाता है, क्योंकि वही एक ऐसा आदमी था जो उस एलियन क्रिएचर को खत्म नहीं करना चाहता था। टाइलर अपने जनरल को कॉल लगाता है। वो जनरल से कहते हैं कि उन्हें उसके बारे में सब कुछ पता चल गया है कि उसने ही रोबोट को हैक किया था और वो पूरी तबाही मचाई थी। दरअसल जनरल मिलिट्री वालों के लिए सालों से काम कर रहा था, पर उसके आविष्कारों की वैल्यू कोई भी नहीं करता था, इसीलिए अब वो उस एलियन पौधे को और भी ज्यादा बढ़ाना चाहता था। लेकिन अब जनरल ने टाइलर और उसके दोस्तों को मारने के लिए रोबोट्स भेज दिए थे और उनका पूरा सिग्नल कमांड बेस से काट दिया था, जिससे कि अब वो सब मिलिट्री वालों से मदद नहीं मांग पाएंगे। टाइलर और जॉन अपने बाकी साथियों के साथ उस जगह पर जाने के लिए निकल पड़े थे जहां उस एलियन पौधे का सेंटर था, ताकि वो सीरम को उसके बॉडी में डाल सके। पर तभी रास्ते में उन लोगों पर बहुत ही खतरनाक रोबोट्स ने हमला कर दिया था और ये सब जनरल के ही रोबोट्स थे। लेकिन टाइलर और उसके साथियों ने मिलिट्री में भर्ती होकर बहुत ही अच्छी ट्रेनिंग की थी और अब वो उसी ट्रेनिंग का यूज करते हैं और उन सारे रोबोट्स को डिस्ट्रॉय करते रहते हैं। लेकिन देखते ही देखते वहाँ पर और भी बहुत सारे रोबोट्स आ गए थे जो कि लगातार उन पर हमला करते जा रहे थे। उन रोबोट्स ने तो फ्लाईओवर को डिस्ट्रॉय कर दिया था जिस पर से टाइलर और उसके दोस्त जा रहे थे, लेकिन वो कैसे भी करके पुल के दूसरे तरफ पहुंचने में कामयाब हो जाते हैं। पर एक रोबोट ने उनकी कार को पकड़ लिया था और वो तो उन्हें लगातार नीचे खींच रहा था। तभी टाइलर का एक दोस्त नीचे आता है और उस रोबोट पर फायरिंग करना स्टार्ट कर देता है, जिससे कि वो उस रोबोट के साथ साथ नीचे गिर गया था। यहाँ पर जब कर्नल मिया को इस बारे में पता चलता है कि टाइलर और उसके साथियों पर किसी ने हमला कर दिया है, तब वो समझ जाती है कि ये सब जनरल कर रहा था और तब वो उसके पास तुरंत जाकर ये सब का वजह पूछती है। जनरल कहता है कि जल्दी बारिश होने वाली है और तब वो एलियन पौधा और भी ज्यादा पावरफुल हो जाएगा। जनरल को तो इस बारे में भी पता था कि अगर वो सब एलियन पौधे के ऊपर न्यूक्लियर बॉम्ब भी गिराएंगे ना, तभी भी वो पूरी तरीके से मरेगा नहीं। यहाँ पर टाइलर और जॉन ने मिलकर एक बॉम्ब लगा दिया था जिससे कि उस एलियन पौधे के सेंटर में जाया जा सके, लेकिन तभी भी उन लोगों पर बहुत सारे रोबोट्स हमला करते जा रहे थे। पर टाइलर तो वहाँ बहुत ही बहादुरी दिखाता है और उन सारे रोबोट्स की हैकिंग डिवाइस निकाल लेता है। लेकिन अब उस जगह पर जोरों से बारिश होने लगी थी, जिसकी वजह से वो एलियन पौधा और भी बड़ा और ताकतवर होना स्टार्ट हो जाता है। मतलब कि मिलिट्री वालों को अब मजबूरन अपना प्लान भी शुरू करना पड़ेगा।
जिसमें कि वो बहुत ही पावरफुल न्यूक्लियर बॉम्ब सिटी के ऊपर गिरा देंगे। पर तभी टाइलर कर्नल मियाँ को कॉल करके बताता है कि वो सब सीरम लेकर उस जगह पर पहुँच गए हैं जहाँ से उस एलियन को मारा जा सकता था। ये बात सुनकर कर्नल मियाँ अपना न्यूक्लियर अटैक रोक देती है और अब जॉन उस एलियन पौधे के एकदम बीचों बीच पहुँच गया था, जो कि एक अजीब तरीके की जगह थी और वहीं पर वो खतरनाक क्रिएचर्स जन्म ले रहे थे। जॉन उस सीरम को एक्टिवेट कर देता है और तभी उसके सामने बहुत सारे क्रिएचर्स आ गए थे, जो कि जॉन पर हमला ही करने वाले होते हैं और अब जॉन ने उस सीरम को एक्टिवेट कर दिया था, जिसके प्रभाव से वहाँ के सारे एलियन क्रिएचर्स मर गए थे और अब तो वो बड़ा सा एलियन पौधा भी बढ़ना बंद हो गया था, यानी कि टाइलर और जॉन ने मिलकर पूरे अर्थ को बचा लिया था। जनरल को जब इस बारे में पता चलता है, तब तो उसने खुद को ही गोली मार ली थी, जिससे कि कोई भी उसे सजा ना दे पाए। और इसी के साथ हमारी ये स्टोरी यहीं पर खत्म हो जाती है। सो व्यूअर्स, आपको ये कहानी कैसी लगी प्लीज कमेंट सेक्शन में बता दो। और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा होगा ना, तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि इससे मुझे काफी ज्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए इसी तरीके की मैं स्टोरीज ढूंढ कर लाने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, सी या।